इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Isotroin 5 Capsule रेटिनोइड्स यानी कि विटामिन ए व्युत्पन्न नामक दवाओं के एक समूह से संबंधित है। इसका उपयोग गंभीर मुहासे के इलाज के लिए किया जाता है जिसने अन्य उपचारों का जवाब नहीं दिया है। Isotroin 5 Capsule का इस्तेमाल आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में किया जाना चाहिए। इसे भोजन के साथ लें, अधिमानतः प्रत्येक दिन एक ही समय पर, ताकि खुराक छूट न जाए। आपके लक्षणों में सुधार होने में कई सप्ताह लग सकते हैं, लेकिन अधिक से अधिक लाभ पाने के लिए नियमित रूप से दवा लेते रहें। यदि आपको कुछ हफ्तों के बाद भी कोई सुधार नहीं दिखाई देता है तो अपने डॉक्टर से दोबारा मिलें। सबसे आम Side effects में शुष्क त्वचा, दाने और बढ़े हुए लीवर एंजाइम शामिल हैं। वे आमतौर पर गंभीर नहीं होते हैं और अक्सर दवा के अभ्यस्त होने के बाद गायब हो जाते हैं, लेकिन अगर वे आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं जाते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। Isotroin 5 Capsule आपको धूप के प्रति अधिक संवेदनशील बना सकता है, इसलिए आपको धूप में अपने संपर्क को सीमित रखना चाहिए। यह आपकी त्वचा को और नाजुक भी बना सकता है। उपचार के दौरान किसी भी वैक्सिंग यानी कि बालों को हटाने या लेजर उपचार से बचें। इसके अतिरिक्त इससे मुंह, होंठ और आंखों में सूखापन हो सकता है, इसलिए खूब पानी पिएं और मॉइस्चराइजर का उपयोग करें। यह दवा जन्म दोष का कारण बन सकती है। यदि आप गर्भवती हैं या गर्भावस्था की योजना बना रही हैं तो अपने डॉक्टर से परामर्श लें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।